नमस्कार, आदाब, एनटीबी न्यूज में आपका स्वागत है। खबर उत्तर प्रदेश के बलिया से STO के नेतृत्व में आयोजित हुआ वृक्षारोपण कार्यक्रम, पूर्व विधायक ने किया शिरकत। बलिया वरिष्ठ कोषाधिकारी आनंद दुबे के नेतृत्व में कोषागार परिसर में फलदार वृक्ष का रोपण किया गया। दरअसल हुआ कुछ यूं कि भारत के उत्तर प्रदेश बलिया जिले के सियर विधानसभा के निर्वाचन क्षेत्र से सन 2007 में बसपा की ओर से विधायक रहे केदारनाथ वर्मा स्वयं के पेंशन से संदर्भित कार्य को लेकर कोषागार में आए थे। पूर्व विधायक के काम पूरा होने के पश्चात वरिष्ठ कोषाधिकारी आनंद दुबे के द्वारा पूर्व विधायक केदारनाथ वर्मा के हाथों फलदार वृक्ष का रोपण कराया गया। इस दौरान पूर्व विधायक ने वरिष्ठ कोषाधिकारी का खूब सराहना किया। इस मौके पर अन्य तमाम पेंशनर भी मौजूद थे, जिन्होंने वरिष्ठ कोषाधिकारी के कार्यों की सराहना करते हुए कहा कि काफी आसानी के साथ हर समस्याओं का वरिष्ठ कोषाधिकारी आनंद दुबे के द्वारा समाधान किया जाता है। पूर्व विधायक केदारनाथ वर्मा ने कहा कि सारांश पेड़ और अन्य जीवित पौधे हमारे आसपास की सुंदरता को बढ़ाते हैं, हवा को साफ करते हैं, ध्वनि अवरोधक के रूप में काम करते हैं, मूल्यवान ऑक्सीजन का उत्पादन करते हैं और गर्मियों में ठंडी छाया और सर्दियों में हवा को कम करके ऊर्जा संरक्षण में सहायता करते हैं। वरिष्ठ कोषाधिकारी आनंद दुबे ने कहा कि प्रकृति में संतुलन बनाए रखने के लिए तथा अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ बनाए रखने के लिए पेड़ पौधे लगाना बहुत जरूरी है। पेड़ पौधों के माध्यम से प्रकृति सभी प्राणियों पर अनंत उपकार करती है। पेड़ पौधे हमें छाया प्रदान करते हैं। फल फूलों की प्राप्ति भी हमें पेड़ पौधों से ही होती है। डिप्टी कैशियर रामचंद्र ने कहा कि पेड़ पौधे हवा से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, जो जीवन के निर्वाह के लिए अति आवश्यक है। इसके अलावा पेड़ पौधे हमें लकड़ी, भोजन, ईंधन, कागज आदि भी प्रदान करते हैं, जो हमारे दैनिक जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसके अलावा वे सभी प्रकार के जानवरों और पक्षियों के घर के रूप आसरा हैं। इस मौके पर वरिष्ठ कोषाधिकारी आनंद दुबे, पूर्व विधायक केदारनाथ वर्मा और डिप्टी कैशियर रामचंद्र के साथ तमाम कोषागार के कर्मचारी अधिकारी गण मौजूद रहे।
से जारी है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
बहुत अच्छा, वही तो कह रहे हैं कि ये परोपकार का काम है, ये पूरे संसार के लिए काम हो रहा है। संसार में जो प्रदूषण फैल रहा है इसके लिए काम हो रहा है। इससे बढ़िया कोई काम ही नहीं हो सकता है जो जन जीवन को बचाने के लिए काम हो रहा है।
पेंशन के साथ साथ ये भी काम हो गया अ, कोषाधिकारी को लेकर के क्या कहेंगे?
अब अब इससे अच्छा क्या कहा जाएगा जो उत्सुकता पूर्वक लगे हुए हैं इस परोपकार के काम में तो आने के बाद भी लगा कि इनका कार्य सराहनीय है बस इतना ही। क्योंकि हमको ये टाइम दिया।
वकील साहब एक परिचय दें।
मैं जिला शासकीय रोजगार राजस्व के पद पर कार्यरत हूँ।
क्या नाम है?
संपूर्णानंद दुबे।
अभी अ, कोषागार में परिसर में जो है अ, वृक्षारोपण किया गया है। पूर्व विधायक जो है इसमें अ, शामिल हुए हैं। वरिष्ठ कोषाधिकारी के द्वारा नेतृत्व में एक कार्यक्रम आयोजित हुआ है। क्या कहेंगे इसको लेकर?
वरिष्ठ कोषाधिकारी महोदय श्री आनंद दुबे जी के यहाँ मैं अपने व्यक्तिगत कार्य से आया हुआ था तो श्रीमान ने कहा कि वृक्षारोपण का कार्य बहुत ही प्रगति पर चल रहा है। प्रदेश सरकार जो है इसको बहुत ही सुचारू रूप से संचालित कर रही है। आज सौभाग्य का दिन है कि माननीय पूर्व विधायक जी आए हुए हैं, इनके साथ हम लोग भी सहभागी बने और वृक्षारोपण का कार्यक्रम जो है संपन्न कराया जाए, आम का वृक्ष लगाया जाए और आम का वृक्ष या चाहे कोई भी वृक्ष हो, पर्यावरण को का संरक्षण करते हैं जो वृक्ष हमारे। वृक्ष धरती के आभूषण हैं, वृक्ष हमारे धरती के भूषण हैं और यदि वृक्ष नहीं लगाएँगे तो पर्यावरण का असंतुलन बढ़ जाएगा, जिससे जो है अब जितनी ज़्यादा गर्मी हो रही है, ये पर्यावरण असंतुलन का ही कारण है। बहुत अधिक गर्मी होना, बहुत अधिक ठंड होना, बहुत अधिक बारिश होना, कहीं बारिश नहीं होना। तो इसलिए हम आज से ये प्रण लें कि हर एक व्यक्ति कम से कम एक से लेकर के दस पेड़ अवश्य लगाएँ और इस सहभागिता अपनी करें कि जिससे कि हम लोग पर्यावरण प्रदूषण से बच सकें। वरिष्ठ कोषाधिकारी महोदय बहुत ही मृदुभाषी स्वभाव के हैं और समस्याएँ जो भी आती हैं उसको बहुत सरलता से जो है आप उसका जो है अध्ययन करते हैं और समाधान करते हैं।
धन्यवाद।